हेलो फ्रेंड्स, मैं Prashant Kumar स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Heaven's Classes में। Weekly Current Affairs 26 जनवरी से 1 फरवरी 2021 के सेशन में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों इसकी pdf आपको हमारे Telegram channel पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए, 25 जनवरी। दोस्तों भारत में प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने का उद्देश्य दोस्तों युवाओं को मतदान के प्रति जागरूक करना है। सेकेंड क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 में निम्न में से कितने बच्चों को चयनित किया गया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी, 32। दोस्तों प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के लिए इस साल 32 बच्चों का चयन किया गया है। बच्चों को यह पुरस्कार नवाचार, खेल, कला, संस्कृति, बहादुरी और समाज सेवा जैसे विभिन्न क्षेत्रों में अनेक असाधारण प्रदर्शन और उपलब्धियों के लिए दिया जाता है। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, जर्मन वॉच के ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत में निम्न में से किस स्थान पर रखा गया है? भारत को किस स्थान पर रखा गया दोस्तों? ये इसका सही आंसर होगा ए, सातवें स्थान पर। दोस्तों ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में हाल ही में उन देशों की जुड़ी सूची जारी कर दी है जो 2021 में जलवायु परिवर्तन के कारण सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए थे। इस लिस्ट में भारत सातवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र द्वारा कैलेंडर वर्ष 2021 में भारत की आर्थिक वृद्धि कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों बी, 7.3%। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र द्वारा कैलेंडर वर्ष 2021 में भारत की आर्थिक वृद्धि 7.3% रहने का अनुमान लगाया है। इसके साथ ही कैलेंडर वर्ष 2021 में भारत दुनिया की सबसे तेजी से वृद्धि करने वाला देश होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए, अजीत विनायक गुप्ते।
दोस्तों, विदेश मंत्रालय ने आईएफएस अधिकारी अजीत विनायक गुप्ते को मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है। अजीत विनायक गुप्ते जी ने फॉरेन सर्विस में अपनी सेवा उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू की थी। छठा क्वेश्चन है दोस्तों, किस देश ने साल 2021 में संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद की घोषणा की है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी, भारत। दोस्तों, भारत ने संयुक्त राष्ट्र को शांति मिशन के लिए डेढ़ लाख डॉलर की मदद करने की घोषणा की है। साथ ही कहा है कि साल 2021 में अधिक केंद्रित तरीके से और खासकर कोरोना महामारी के संदर्भ में वैश्विक समुदाय को शांति स्थापित करने का विशेष अवसर प्रदान करता है। सातवां क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ए दस जनवरी, बी पंद्रह मार्च, सी चौबीस जनवरी या डी बारह अगस्त। इसका सही आंसर होगा दोस्तों सी चौबीस जनवरी। दोस्तों, शिक्षा का महत्व दुनिया भर में पहुंचाने के लिए हर साल चौबीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने तीन दिसंबर 2018 को प्रस्ताव पारित करके चौबीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में घोषित करने का निर्णय लिया था। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अमेरिका में बाइडन प्रशासन ने निम्न में से किस भारतवंशी को चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर नियुक्त किया है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए तारक शाह। दोस्तों, अमेरिका ने बाइडन प्रशासन ने ऊर्जा विभाग में अहम पदों पर चार भारतवंशियों को नियुक्त किया है। प्रशासन ने चीफ ऑफ स्टाफ के पद पर तारक शाह को नियुक्त किया है। शाह इस पद पर पहुंचने वाले भारतीय मूल के पहले अमेरिकी बन गए हैं। तो दोस्तों, ये थे इस वीक के महत्वपूर्ण Current Affairs. अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Heaven's Classes को Subscribe करें, Like करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में। जय हिंद।